तो सारा कॉन्सेप्ट तो खत्म हो चुका है ऑलमोस्ट। अब हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन की बात करते हैं। प्रैक्टिकल क्वेश्चन को पहले तो हम अकाउंट ड्रॉ कर लेते हैं भैया। अगर income tax में कोई आसान चैप्टर है ना तो हाउस प्रॉपर्टी, क्योंकि ज्यादा कुछ है ही नहीं। एक बस कहाँ दिमाग लगवाते हैं आपसे ये इंटरेस्ट में बस, लेकिन ऑनर्स के अंदर थोड़ा एक्स्ट्रा दिमाग भी लगवा दे सकते हैं। देखते हैं सवाल क्या कहते हैं। कहता है mister X own a house in Delhi during the previous year बीस इक्कीस, three fourth area portion house self occupied. तो यानी सर ये घर दो हिस्से में बांट दिए इसने एरिया बेसिस पे, तो थ्री फोर्थ एरिया ये एसओ है, तो three fourth area self occupied है, तो बाकी का वन फोर्थ क्या हो जाएगा, let out. And full and one fourth portion was let out for residential purpose एक चार दो हजार बीस से इकतीस तीन दो हजार बीस तक, जिसका किराया आता रहा चौदह सौ रुपये महीने का। ठीक है सर। एक एक दो हजार इक्कीस में portion was use on residence, जो ये अपने लिए कर रहा था रेजिडेंस को, इसने कहता है कि एक एक दो हजार फ्रॉम एक एक दो हजार इक्कीस this portion was also use for, यानी कहने का मतलब है सर जो लेट आउट किया ना इसने घर एक चार दो हजार बीस से किराए पे गया और ये चला गया बारह इकतीस बारह, यानी इकतीस बारह और दो हजार बीस तक किराए पे रहा। कौन से वाला, जो वन फोर्थ एरिया है, वन फोर्थ पोर्शन है वो रहा। लेकिन इसके बाद इसने ये वाला एरिया भी क्या कर लिया, सेल्फ ऑक्यूपाइड कर लिया। कहता है फ्रॉम एक एक, एक एक दो हजार बीस से इक्कीस से लेके आगे टू बी कंटिन्यू इसने क्या कर लिया इसको, portion was use for residence, अपने कहता है कि फ्रॉम इस डेट से portion use for on residence यानी सेल्फ ऑक्यूपाइड। ठीक है। Municipal valuation of the house twenty thousand rupees. अब म्युनिसिपल वैल्यू हमारे हाउस का ट्वेंटी थाउजेंड है। He incurred the following expenditure in respect of the house property. Municipal tax due है, तो सर du का तो कोई है, मतलब कुछ करना ही नहीं होता। रिपेयर है आपका। अब देखो यहाँ पे कहता है municipal value of the house, MV बोला इसने, है ना, मैं टैक्स समझ रहा था। म्युनिसिपल वैल्यू कितना है, बीस हजार। बीस हजार में अगर हम इसको कैलकुलेट करें तो कितने कितने जाएँगे, बीस हजार डिवाइडेड बाय फोर, तो पंद्रह हजार और पांच हजार, करेक्ट।
म्युनिसिपल टैक्स ड्यू है, रिपेयर का कोई काम नहीं है, फायर इंश्योरेंस का काम नहीं है, लैंड रेवेन्यू का कोई काम नहीं है, ग्राउंड रेंट का कोई काम नहीं है। Where the paid during the year, A was loan, इसने लोन ले लिया टेकन एक चार दो हजार सोलह में। तो सर लोन की कहानी कुछ ऐसे है कि इसने लोन ले लिया एक चार दो हजार सोलह में, इसने सर लोन ले लिया। जब इसने एक चार दो हजार सोलह में लोन लिया, कितने का लिया सर इसने? दो लाख का। किस रेट से लिया सर इसने? नौ परसेंट के हिसाब से। The construction of the house was completed अट्ठाईस तीन दो हजार सत्रह। तो जब अट्ठाईस तीन दो हजार सत्रह में कंप्लीट हो गया तो ये वाला साल जिस साल कंप्लीट हुआ इस साल को छोड़ दो, क्योंकि इसमें तो डिडक्शन ले रहे होगे। तो इसका मतलब ये वाला साल अगर आप छोड़ते हो तो आपका बनेगा इकतीस तीन सोलह, क्योंकि ये वाला जो साल है ये स्टार्ट हुआ होगा एक चार दो हजार सोलह से और ये चला चलेगा इकतीस तीन दो हजार सत्रह तक। तो ये वाला तो करंट ईयर हो गया जहां जिस साल घर कंप्लीट हुआ है। तो यानी पीसीपी की बात करें तो पीसीपी आपका यहां से लेके यहां तक का माना जाएगा। दैट इज पीसीपी अगर हम काउंट करें कितने साल का होता है, तो आपका एक चार को लोन लिया तो मैं यहां कर लूं सोलह सत्रह, हाँ अच्छा बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, देखो मैं भी कहां उलझ गया, ऐसा एग्जामिनर उलझा देते हैं। तो इसमें आएगा ही नहीं पीसीपी, क्यों? क्योंकि जिस साल बना उस साल ही कंप्लीट हो गया। तो सर यहां पीसीपी की कोई जगह नहीं है। पहले तो ये सवाल देख लिया, क्यों नहीं आएगा सर? एक बार फिर से मैं दोबारा इरेज करके कर देता हूं, क्योंकि मैं बना रहा था तो कुछ बच्चों को हो सकता है कि दिक्कत हो। मैं इसको सवाल में कहता है सर घर कंप्लीट हुआ है, वो हो गया हमारा किस तारीख पे? अट्ठाईस तीन दो हजार सत्रह में घर कंप्लीट हो चुका है। सर अट्ठाईस तीन दो हजार सत्रह में जब घर कंप्लीट हो चुका है तो इसका मतलब साल तो यही है, सोलह में लोन लिया, सत्रह में खत्म हो गया, तो पीसीपी का सवाल नहीं है। इस साल मैंने पूरा घर स्टार्ट किया और इसी साल बना लिया, तो इस साल मैंने इंटरेस्ट का क्लेम ले लिया, तो कोई पीसीपी है ही नहीं। आगे कहता है nothing has been paid loan, और अभी तक इसने लोन का पेमेंट नहीं किया। Find out the house property income इक्कीस बाईस के लिए। तो सर यहाँ पे बस ये दे रखा था, एफ आर दे रखा है क्या?
नहीं दे रखा। एसआर दे रखा है क्या? नहीं दे रखा। तो आपका एक्सपेक्टेड रेंट की अगर मैं बात करूं तो ये तो वैसे जीरो ही आना है, सेल्फ ऑक्यूपाइड। लेट आउट वाले का क्या आ जाएगा? पाँच हजार रुपये। और इसने कितने रुपए महीने के किराए पे दे रखा है? चौदह सौ रुपये महीने पे किराए पे दे रखा है। तो ए ट्रिपल आर निकाल लें, ए ट्रिपल आर निकाल लें तो कितने महीने तक रहा था सर ये? ये पूरे यहाँ से यहाँ काउंट करोगे तो कितने महीने होते हैं? नाइन मंथ। तो नाइन मंथ का कितने हो जाएंगे सर? चौदह सौ इंटू में नाइन, कितने हो गए? इंटू नाइन, बारह छः सौ। सर जीएवी की बात कर लेते हैं तो जीएवी जो निकल के आएगा ये जीरो, ये बारह छः सौ। माइनस में एमटी की बात कर लें, क्या म्युनिसिपल टैक्स माइनस होगा? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा म्युनिसिपल टैक्स? क्योंकि पेमेंट नहीं किया। म्युनिसिपल टैक्स, कुछ बच्चों का सवाल हो सकता है सर म्युनिसिपल टैक्स तो है, लेकिन यहाँ देखिए वर्ड क्या है, ड्यू। ड्यू का मतलब पेमेंट नहीं हुआ। ये आ गया सर एनएवी। अब माइनस करेंगे हम इसमें से ट्वेंटी फोर ए और फिर माइनस करेंगे इसमें से ट्वेंटी फोर बी। अब यहाँ पे माइनस करेंगे ट्वेंटी फोर ए जीरो और ये तो ट्वेंटी फोर बी। अब बी का इंटरेस्ट जो है ना वो एंटायर हाउस का है, ये ध्यान रखना है। अब इसने बोला नहीं कि घर का कौन सा एरिया, तो एंटायर हाउस का है। तो इंटरेस्ट अगर हम करंट ईयर का निकालें ना, जो कि पेमेंट नहीं हुआ है, तो सर लोन जो था हमारा वो दो लाख का और दो लाख का नौ परसेंट आ जाएगा, दैट इज अठारह हजार। तो अठारह हजार को हम बांट देंगे डिवाइडेड बाय चार इंटू में तीन, इसका आ जाएगा तेरह हजार पाँच सौ और इस साइड दूसरी साइड आ जाएगा चार हजार पाँच सौ। तो ये आपको ऐसे ही करके दिखाना है, ऐसा नहीं कि एक जगह माइनस कर दीजिए आप। तो इसके बाद आ जाएगा हमारा तेरह पाँच सौ नेगेटिव और ये आ गया, हाँ इसका थर्टी परसेंट तो लिया ही नहीं, बारह छः सौ थर्टी परसेंट सैंतीस सौ अस्सी, तिरतालीस सौ बीस। सर ये आ गया। आपको सिर्फ सवाल यहां नहीं पूछना, इसने बोला find out the income from house property. तो जब ऐसा सवाल आ जाता है ना तो आपको एक और कॉलम बनाना पड़ता है और वहां पे income from house property बनाना बताना पड़ता है, या फिर आप यहीं पे कह सक, कह सकते हो income from income from house property is equal to क्या क्या लेंगे हम, तेरह हजार पाँच सौ नेगेटिव प्लस तिरतालीस हजार तिरतालीस सौ बीस, तो ये तो लॉस आ गया ना तेरह पाँच सौ, तो जवाब दोगे इक्यानवे सौ अस्सी का, दैट इज लॉस। ये था हमारा सवाल नंबर वन। बताइए किसी को डाउट क्या हो गया? चलो जाओ।
डाउट है तो बताइए इसमें। बारह छः को तीस परसेंट कितना होता है? इसमें ना एक पॉइंट और भी है, मैं बताना चाहूँगा, एक पॉइंट मैं समझा देता हूँ। हाँ तेरा डाउट है वो तो अब लेंगे। अब यहाँ पे ना एफ आ, बहुत मेन पॉइंट है, जो बच्चे मिस कर रहे होंगे क्लास को उनको दिक्कत होगी। जो एस आर है ना, एफ आर है, कई बार एफ आर आपको देता नहीं है। एफ आर क्या होता है और फेयर रेंट क्या होता है? आस पड़ोस का। जब आपके पास फेयर रेंट मिसिंग होता है तो जो आपके घर का किराया है उसी को आप आस पड़ोस के घर का किराया मान के कर लेते हो। समझ में आई बात? तो इस क्वेश्चन में फेयर रेंट क्या है? मिसिंग है। तो अगर फेयर रेंट नहीं है तो हमारे घर का तो किराया पता है, तो हमारा घर अगर पूरा किराए पे रहेगा तो कितना रहने वाला है सर? फेयर रेंट आप यहाँ पे निकाल सकते हो, जैसे चौदह सौ, तो सर चौदह सौ इंटू में, चौदह सौ इंटू में क्या आएगा? बारह, दैट इज सोलह आठ सौ। तो हम ना एक यहाँ पे पॉइंट को ऐड कर रहे हैं, अब ध्यान पहले समझ लीजिएगा आप, यानी क्या कह रहे हो सर, अभी मैं बता देता हूं आपको। जब कभी भी देखो म्युनिसिपल वैल्यू तो ये गवर्नमेंट डिसाइड करता है और फेयर रेंट डिसाइड करता है हमारा आस पड़ोस से।
लेकिन सम टाइम फेयर रेंट जब मिसिंग होता है तो हमारे पास राइट होता है कि हम कर लें अज्यूम जो एक्चुअल रेंट है दैट इज वही हमारा क्या माना जाएगा, फेयर रेंट। ये तभी अजम्पशन लेना है आपने जब आपका वैकेंसी का केस हो, अदरवाइज नो नीड, क्योंकि दिक्कत आता है वैकेंसी वाले में। और वैकेंसी हो, सॉरी मैंने वैकेंसी वर्ड इस्तेमाल कर लिया, जब हो आपका सेल्फ ऑक्यूपाइड, जब क्या हो यहाँ पे self occupied partly and partly let out on the basis of time. तो आप ध्यान से देखिए मेरे इस सवाल के अंदर जो ये वाला एरिया है ना, ये वाला partly self occupied partly let out on the basis of time में आ गया ये, क्योंकि इतने टाइम तक let out है और इसके बाद सारा क्या है। तो ऐसे सिचुएशन में आपने यहाँ पे लेना है सोलह हजार आठ सौ और थोड़ा सा चेंजेस करेंगे इसको, और ये भी आ जाएगा हमारा सोलह हजार आठ सौ और ये निकल जाएगा सर सोलह हजार आठ सौ और ये भी निकल के आएगा सोलह हजार। इस बात को ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। ये आ जाएगा तीस परसेंट ना, पाँच हजार चालीस और माइनस पैंतालीस सौ, तो ये बहत्तर सौ साठ लिख लो इसको बस। ये थोड़ा चेंजेस है, ये कॉन्सेप्ट पहले हुआ नहीं था। और बासठ, ठीक है, हाँ?
अरे मैंने नीचे ले लिया, एफ आर, एफ आर में जाएगा। ये थोड़ा सा नीचे शिफ्ट हो गया, ये अरे ये थोड़ा सा नीचे शिफ्ट हो गया, इसको करते हैं यहाँ शिफ्ट, ठीक है, एफ आर लेना है, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पे वैकेंसी नहीं होता, मतलब कि सेल्फ ऑक्यूपाइड वाला पार्ट नहीं होता, तब तो हम ले लेते लोअर। जब सेल्फ ऑक्यूपाइड पार्टली जब हो जाता है तो रूल क्या कहता है, नॉर्मल कैलकुलेशन करोगे आप, जिसके अंदर से हायर वाला ही पार्ट जाएगा हमेशा, ठीक है ना। चलो ये था सवाल नंबर वन। सोलह आठ सौ को कहना है कि डिवाइड नहीं करेंगे क्या सर? सोलह आठ सौ को नहीं, डिवाइड नहीं करना सर, सोलह आठ सौ को डिवाइड। अब किस तरीके से डिवाइड करने की बात कर रहे हैं मैं समझा नहीं, बताइए। अच्छा सोलह आठ सौ नहीं, जो सोलह आठ सौ जो फेयर रेंट है ना वो सिर्फ इसी एरिए का है, सिर्फ इसी एरिए का एफ आर बनवाना है ना हमने, तो ये डिवाइड नहीं होगा सर। ऐसे केस में फिर एफ आर को मान लेते हैं, बिल्कुल सही, इसमें एफ आर आपको अजम्पशन लेना पड़ता है। सेल्फ पारस सेल्फ और इसमें डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं होगा, वो अलग-अलग है, क्योंकि इसका सिर्फ रेंट गिवन था लेट आउट का, तो हम लेट आउट वाले पोर्शन को ही मान के चलेंगे। यस, बारह सौ चालीस बासठ चालीस का लॉस है ये, ये लॉस है, अरे लॉस है ये। चलिए।